माना कि अंधेरा घना है, लेकिन दिया जलाना कहाँ मना है। नरेंद्र दामोदर दास मोदी, वैसे ये नाम किसी परिचय का मोहताज तो नहीं है, दुनिया भर में उनका नाम आए दिन सुर्खियों में रहता है। आज हम बात करने वाले हैं हमारे देश के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में। तो सीधा शुरू करते हैं आज की बातें। हाय, मैं हूं jasminpatel और आप सबका Gchills पर बहुत स्वागत है। नरेंद्र मोदी का जन्म सत्रह सितंबर उन्नीस सौ पचास को गुजरात के छोटे से गांव वडनगर में हुआ था। पिता दामोदर दास मूलचंद और माता हीराबेन के छह संतान हैं। उनमें से तीसरे नंबर के संतान हैं हमारे नरेंद्र मोदी। पूरा परिवार एक छोटे से कच्चे मकान में रहता था। गरीबी ऐसी थी कि कभी-कभी दो वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता था। संघर्ष के माहौल में नरेंद्र मोदी ने बहुत ही छोटी उम्र में ही जीवन के कई सारे ऊंचे नीचे पड़ावों को देख लिया था। अपने पिताजी के साथ चाय की दुकान पर भी काम करते थे। उनकी माताजी भी घर की आर्थिक परिस्थिति में मदद करने के लिए दूसरों के घरों में काम करने जाया करती थी। एक महान वक्ता के रूप में नरेंद्र मोदी की पहली झलक उनकी स्कूली शिक्षा के वर्षों के दौरान देखी गई। हाल ही में एक इंटरव्यू हुआ था उनके टीचर का, उन्होंने कहा था कि नरेंद्र जी वैसे स्टूडेंट तो एवरेज थे, लेकिन वो वक्ता पहले से ही बहुत ही ज़बरदस्त है। स्कूल के दौरान भी जब वो भाषण करते थे तो हर किसी सुनने वाले को वो अपनी ओर आकर्षित कर लेते थे। वो नाटक और भाषण जो स्कूल में होते थे उसमें पार्टिसिपेट किया करते थे और उनको कई सारे पुरस्कार भी मिले हुए हैं। और ये स्कूल के दिनों में ही तो गुजरात के मेहसाणा रेलवे स्टेशन पर भारत और पाकिस्तान के युद्ध के दौरान जवानों को ट्रेन में खाना और चाय देने जाया करते थे। उन्नीस सौ सरसठ में जब पूरा गुजरात बाढ़ के प्रकोप से जूझ रहा था तब भी उन्होंने लोगों की बहुत मदद की थी। नरेंद्र जी स्वामी विवेकानंद जी के बहुत ही बड़े भक्त हैं, बहुत ही बड़े फैन हैं और स्वामी जी के कार्यों से उनको बहुत ही प्रेरणा मिली है। इनफैक्ट कह सकते हैं कि उनके अंदर ये जो देशभक्ति की जो भावना जागी है वो स्वामी जी की वजह से ही जागी और इसीलिए वो बचपन से लेके आज तक इसी राह पर चलते आ रहे हैं। तेरह साल की उम्र में सामाजिक परंपराओं के अनुसार नरेंद्र मोदी जी का विवाह उन्हीं के गांव की एक लड़की जशोदा से कर दिया गया। कुछ साल बाद जब उनकी उम्र सत्रह साल की हुई तो उन्होंने घरेलू समस्याओं के चलते हुए अपना घर ही छोड़ दिया। उसके बाद अपना समय उन्होंने उत्तर पूर्व की यात्रा करने में लगाया। भारत की कई अलग अलग जगहों पर घूमे। उत्तरी भारत में स्थित स्वामी विवेकानंद द्वारा स्थापित आश्रम हिंदू आश्रम और कोलकाता के बेलूर मठ आश्रम में भी वो रहे। दो साल बाद वापस अपने घर लौटे, अपने गांव लौटे। लेकिन इन दो सालों में उन्होंने ये तय कर लिया था कि अब वो अपना पूरा जीवन देश की सेवा में लगाएंगे।
उसके बाद उन्होंने उनके गांव के नज़दीक में जो बड़ी सिटी थी अहमदाबाद, वहां पर जाकर एक प्रचारक के तौर पर आर एस एस को ज्वाइन किया। ये बात है नाइनटीन सेवेंटी वन की। उसके बाद वो आर एस एस के साथ मिलकर काम करने लगे और ज़रूरतमंद लोगों की तकलीफों को समझकर उनको मदद भी करने लगे। नाइनटीन सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव में जब देश की राजनीति में अनबन शुरू हो गए तो उस वक्त के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने देश में आपातकाल यानी कि इमरजेंसी लागू कर दी और आर एस एस जैसी राजनीतिक संस्थाओं को देश से हटाने का भी आदेश दिया। लेकिन फिर भी मोदी जी गुप्त रहे, वेश बदलकर लोगों की सेवा करते रहे, मदद करते रहे और आर एस एस का भी प्रचार होता रहा। उनके इस डेडिकेशन को देखते हुए, उनके काम को देखते हुए नरेंद्र मोदी जी को भाजपा यानी कि बी जे पी, भारतीय जनता पार्टी में शामिल कर दिया गया। और इसी दौरान उन्होंने एक किताब भी लिखी थी। किताब का नाम संघर्ष में गुजरात यानी कि गुजरात इन इमरजेंसी, संघर्ष में गुजरात, जिसमें उन्होंने गुजरात की राजनीति का वर्णन किया हुआ है। पार्टी में शामिल होने के बाद मोदी जी ने ईमानदारी से अपना काम किया और उनके योगदान की वजह से बी जे पी को गुजरात चुनाव में बहुत ज्यादा सहायता मिली। अब धीरे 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 करके बी जे पी में मोदी जी का कद बहुत ही बड़ा होता जा रहा था। ऐसे में दो हज़ार एक में गुजरात के उस वक्त के मुख्यमंत्री केशुभाई पटेल की तबीयत बिगड़ने लगी थी और उनकी भारी कीमत उनको चुकानी पड़ी आने वाले चुनाव में। और ऐसे में छब्बीस जनवरी को गुजरात में जो भूकंप आया, गुजरात में कच्छ में जो सिचुएशंस क्रिएट हो गई, पूरे गुजरात के ऊपर भारी कहर टूट पड़ा था, पूरा गुजरात बर्बाद हो गया था। उस वक्त बी जे पी के वरिष्ठ नेताओं ने गुजरात के लोगों की सेवा करने के लिए मोदी जी को गुजरात के मुख्यमंत्री के लिए चुना। मोदी जी ने अपनी समझदारी और कुशलता से टूटे हुए गुजरात को सिर्फ दो सालों में दो सालों में भारत के बेहतरीन राज्यों की लिस्ट में लाकर खड़ा कर दिया। गुजरात के हर छोटे बड़े गांव में वो हर सुख सुविधा पहुंचाई गई जो भारत के बाकी राज्यों के सिर्फ शहरों में देखने को मिलती थी। गुजरात के लोगों के लिए मोदी जी एक एंजल बनकर आए थे। उनके काम से लोग बहुत खुश हुए और उनको लगातार चार बार लगातार चार बार गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में चुना। यह अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, एक रिकॉर्ड है, बहुत बड़ी बात है ये, चार बार लगातार किसी स्टेट का मुख्यमंत्री बनना, लोगों का ये ट्रस्ट, ये भरोसा पाना बहुत बड़ी बात है। अपने मुख्यमंत्री के कार्यकाल दौरान उन्होंने गुजरात में बहुत सारी योजनाएं शुरू की है। बहुत ही लंबा लिस्ट है, लेकिन कह सकते हैं कि उन्होंने गुजरात की मतलब काया पलट ही कर दी थी। दो हज़ार छह में एक सर्वे हुआ था हमारे देश में, इंडिया टुडे ने किया था, जिसमें नरेंद्र मोदी जी को बेस्ट सी एम घोषित किया गया था। उसके बाद दो हज़ार चौदह में लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने प्रधानमंत्री उम्मीदवार के लिए अपने इक्के को उतारा, यानी कि मोदी जी को उतारा।
पूरे देश में मोदी जी के नाम की लहर तेजी से दौड़ रही थी। अब की बार मोदी सरकार का नारा गूंज रहा था। मोदी जी ने भी हर छोटी बड़ी जगह पर जाकर रैलियां की, भाषण किए और उनके भाषण को सुनने के लिए अनगिनत लोगों की भीड़ जमा हो जाया करती थी। कुछ साल पहले ऐसा था कि यंगस्टर्स को पॉलिटिशियंस के भाषण सुनने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहता था, लेकिन इन्होंने पूरा ट्रेंड ही चेंज कर दिया है। तो खास करके उस वक्त उनको युवाओं का बहुत ही सपोर्ट मिला, समर्थन मिला। तो ऐसे करके मोदी जी के नेतृत्व में भारत की प्रमुख विपक्षी पार्टी भारतीय जनता पार्टी ने दो हज़ार चौदह का लोकसभा का चुनाव लड़ा और दो सौ बयासी सीट के साथ अभूतपूर्व सफलता हासिल की। उस वक्त के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने उन्हें प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाई। छब्बीस मई दो हज़ार चौदह की बात है। उस वक्त दो हज़ार चौदह में मोदी जी ट्विटर पर सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले एशियन लीडर बने थे। दो हज़ार चौदह में ही उनको फॉर्ब्स ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों की लिस्ट में शामिल कर दिया था। ये सब कुछ हमारे संविधान की, हमारे गणतंत्र की ताकत है कि एक आम चाय बेचने वाला इंसान भी प्रधानमंत्री बन सकता है। वैसे आपको शायद पता नहीं होगा, लेकिन मोदी जी भारत के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो आज़ाद भारत में जन्मे हैं, जिनका जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हुआ है। प्रधानमंत्री घोषित किए जाने के बाद मोदी जी ने अपना पूरा समय देश की प्रगति में लगा दिया। कई सारी विदेश यात्राएं भी की है और जिस बात को काफ़ी मिक्स रिस्पॉन्स मिला है, आपको पता है, कुछ लोग इस बात की टीका भी करते हैं, कुछ लोग सराहते भी हैं। विदेश यात्राओं के दौरान मोदी जी ने दूसरे देशों के प्रधानमंत्रियों से, राष्ट्रपतियों से मुलाकात की है, बातचीत की है हमारे देश के बारे में और हमारे देश के जो संबंध है विदेशों से उसको मजबूत बनाया है। और भी कई नई नई योजनाएं उन्होंने शुरू की है, जैसे कि मेक इन इंडिया, प्रधानमंत्री जनधन योजना, स्वच्छ भारत अभियान, डिजिटल इंडिया, जिससे देश में काफ़ी बदलाव भी देखने को मिल रहा है। देश में भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए उन्होंने बहुत ही सख्त कदम उठा लिया। भाई, देश के इतिहास में पहली बार पाँच सौ और हज़ार के नोट को बंद किया गया, जिससे देश के लोगों को काफ़ी तकलीफ हुई। लेकिन हाँ, सामने देश में छुपा हुआ काला धन बाहर आया, एटलीस्ट उनका रोटेशन बंद हुआ है। और उसके बाद जी एस टी वाला कदम, तो ये सारे जो कदम लिए गए थे उसमें भी सेम वही है, मिक्स रिस्पॉन्स है लोगों के, जनता के। कुछ लोगों को अच्छा लगा ये कदम, कुछ लोगों को नहीं अच्छा लगा, कुछ लोग विरोध में भी है, कुछ लोग समर्थन में भी है। और भी कई सारी बातें हैं जिसको लेकर ट्रोल किया जाता है उन्हें, जैसे कि मोदी जी कभी पब्लिक इंटरव्यू नहीं देते हैं और अक्षय कुमार जैसे सेलिब्रिटीज़ के साथ नॉन पॉलिटिकल इंटरव्यू कर सकते हैं। और भी कई सारी बातें हैं जैसे कि पुलवामा हमला, उरी अटैक, बालाकोट एयर स्ट्राइक, देश में जो महिलाओं की सेफ्टी को लेकर जो सवाल है, सरकारी एकमों का प्राइवेटाइजेशन, ऐसी बहुत सारी बातों को लेकर बहुत सारे लोग विरोध में भी है, समर्थन में भी है, चर्चाएं होती रहती है और ये सारी बातों को लेकर मोदी जी सुर्खियों में बने रहते हैं। लेकिन ये सारी चर्चाओं के बावजूद, तारीखों के बावजूद, किस्सों के बावजूद भी भारत की जनता ने दो हज़ार उन्नीस में फिर से नरेंद्र मोदी जी के ऊपर पूरा भरोसा करके उन्हें प्रधानमंत्री के लिए चुना है। लेकिन लोगों की, जनता की बहुत सी उम्मीदें जुड़ी हुई है।
हम आशा करते हैं कि मोदी जी जनता की उम्मीदों के ऊपर खरे उतरे। उन्होंने जम्मू कश्मीर में तीन सौ सत्तर वाला स्टेप लिया है, राम मंदिर का जो फैसला इतने सालों से अटका हुआ है वो सुलझाया है, तो वो काबिल तारीफ़ है। I don't know ये वीडियो कभी मोदी जी तक पहुंचेगा या नहीं, या मोदी जी कभी इस वीडियो को देखेंगे या नहीं, I don't know, but अगर कभी देखते हैं तो आपसे हाथ जोड़ के विनती है मोदी जी, हमारे देश में आपने बहुत ऐसे फैसले लिए हैं जो सालों से अटके हुए थे, जो कोई नहीं कर सकता था, आपने किया है। बस एक एहसान कर दीजिए, एक उपकार कर दीजिए कि देश में महिलाओं की सेफ्टी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे हैं उसे सॉल्व कर दीजिए। ऐसा कोई कानून बनाइए, ऐसा कोई सिस्टम बनाइए कि हमारी बहनें, हमारी लड़कियां सेफली भारत देश में घूम सके, प्लीज़। ओके then आज की बातें यही तक रखते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है ना तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, अगर अच्छा नहीं लगा है तो डिसलाइक करना, जो भी है लेकिन कुछ करना ज़रूर। अगर आप उसे डायरेक्ट व्हाट्सएप के थ्रू जुड़ना चाहते हैं तो ये व्हाट्सएप नंबर है, you can join me here. अगर आप उसे इंस्टाग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरा Instagram id है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप Gchills के वीडियोस को फेसबुक पर देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाने से पहले मैं आपको उन तीन लोगों के नाम बता दूं जिन्होंने लास्ट वीडियो में पूछे गए सवाल का बिल्कुल सही जवाब दिया है। सवाल ये था कि हमारे देश में कौन सा सिंगल इमरजेंसी नंबर है तीन डिजिट का। हाँ, वो सभी स्टेट्स में अभी लागू नहीं हुआ है लेकिन बहुत जल्द हो जाएगा ऐसी उम्मीद है। उसका सही जवाब है वन वन टू, एक सौ बारह। टॉप थ्री में जिन्होंने आंसर किया है, सही जवाब दिया, उनका नाम है राजदेव महतो, अमित कुमार मजूमदार और TikTok official. Well done guys, आप तीनों को हमारी तरफ से दस दस पॉइंट मिलते हैं। जाते जाते आज का सवाल सुन लीजिए। मोदी जी ने पहली बार प्रधानमंत्री पद की शपथ कब ली थी? फिर से एक बार सुन लीजिए, नरेंद्र मोदी जी ने पहली बार प्रधानमंत्री पद की शपथ कब ली थी? सर्च कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने अकाउंट में दस पॉइंट को जोड़ दीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ, एक नए सब्जेक्ट के साथ। Bye, take care and see you soon.